पिछले बारह घंटे में भारत में कोरोना से दो नए लोगों की मौत हो चुकी है। हैदराबाद के मदुरई में एक शख्स की मौत हुई, जबकि दिल्ली में भी पैंसठ साल के एक बुजुर्ग की मौत हो गई। देश भर में कोरोना से अभी तक बारह मौतें हो चुकी हैं। चौबीस घंटे में कोरोना वायरस के सैंतीस नए मामले सामने आने के बाद देश भर में मरीजों की संख्या बढ़कर पांच सौ छत्तीस हो चुकी है। वहीं कोरोना के करीब चालीस मरीज ठीक होकर घर वापस जा चुके हैं। कोरोना वायरस का कहर पूरी दुनिया में जारी है और इस महामारी से अब तक चार लाख से ज्यादा लोग चपेट में आ चुके हैं। वहीं अठारह हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मौत इटली में हुई। मरने वालों की संख्या छह हजार के पार चली गई, जबकि चौबीस घंटे में सात सौ तैंतालीस लोगों की मौत हो गई। कोरोना वायरस के बाद अब चीन में हैंटा वायरस का मामला सामने आया है। हैंटा वायरस इंसानों में चूहों से फैलता है। चीन के ग्लोबल टाइम्स की खबर के मुताबिक यूनान प्रांत में एक व्यक्ति की हैंटा वायरस से मौत हो गई है। कोरोना वायरस के बढ़ते हुए खतरे को देखते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने राष्ट्र को संबोधित करते हुए इक्कीस दिन के देशव्यापी लॉकडाउन की घोषणा कर दी। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि कोरोना की साइकिल को तोड़ने के लिए इक्कीस दिन बेहद अहम है और इसके लिए संपूर्ण लॉकडाउन जरूरी है। पी एम ने कहा, लॉकडाउन का मतलब चाहे जो हो जाए घर में रहना है और तभी कोरोना से लड़ाई संभव है। प्रधानमंत्री मोदी ने लॉकडाउन के ऐलान के दौरान एक पोस्टर भी साझा किया जिसमें कोरोना को लॉकडाउन से जोड़ा। पोस्टर में एक तरफ कोरोना लिखा था और दूसरी तरफ उसका मतलब लिखा था, यानी कि को से कोई, रो से रोड पर, ना से ना निकले। इसे कोरोना से जोड़ते हुए संदेश दिया कि कोई रोड पर ना निकले। देश के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को और मजबूत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने पंद्रह हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में यह भी कहा कि संपूर्ण लॉकडाउन के दौरान जरूरी सेवाएं जारी रहेंगी, किसी को पैनिक करने की जरूरत नहीं है, जैसे कि अस्पताल, दूध, सब्जी, दवाई दुकान। प्रधानमंत्री मोदी ने लोगों को अंधविश्वास और अफवाहों से बचने की सलाह भी दी। दिल्ली में लॉकडाउन के बाद कर्फ्यू लागू हुआ। सी एम अरविंद केजरीवाल ने कहा, पिछले चालीस घंटे में किसी भी मरीज का टेस्ट पॉजिटिव नहीं पाया गया। तीस मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। दिल्ली में अभी सिर्फ तेईस मरीज हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आगे कहा कि हमने पांच लोगों की एक टीम बनाई है जो ये बताएगी कि अगर कोरोना थर्ड स्टेज में आता है तो हमें करना क्या होगा।
कोरोना वायरस के चलते कई जरूरी काम टाले जा रहे हैं। राज्यसभा के चुनाव टाल दिए गए। चुनाव आयोग ने बैठक के बाद ये फैसला लिया। नई तारीख बाद में तय होगी। चुनाव आयोग ने छब्बीस मार्च को होने वाले राज्यसभा चुनाव को स्थगित करने का फैसला किया। ये फैसला राज्य चुनाव आयोगों के साथ की गई बैठक में लिया गया। कोरोना के चलते चुनाव आयोजित नहीं किए जा सकेंगे। कोरोना वायरस के प्रकोप के चलते वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की तरफ से आयकर रिटर्न की तारीख बढ़ाकर अब तीस जून किए जाने से व्यापारियों ने राहत की सांस ली। इसके अलावा आधार को पैन कार्ड से लिंक करने की तारीख भी तीस जून अब कर दी गई है। पहले आयकर रिटर्न की तारीख इकतीस मार्च थी, जिसके बाद व्यापारी परेशान थे। दिल्ली में कोरोना के चलते लॉकडाउन के दूसरे दिन पुलिस ने शाहीन बाग के धरना स्थल को खाली करा दिया। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ पिछले सौ दिन से प्रदर्शन जारी था। पुलिस ने पहले सड़क खाली करने की अपील की, जब वो नहीं माने तो पुलिस ने जबरदस्ती टेंट हटाए और फिर लोगों को वहां से हटा दिया।